हुआ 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 है अम्रूद खाओगे न कुल इच्छा नहीं है बड़े मीठे इच्छा नहीं है भाईया तुम खाओगे पार्थ बड़े भाईया के प्रशन का उत्तर दीजी के शाव पितामा से युद्ध करने के लिए नारी कहां से लाई जाए क्या यहां पर मैं किसी को दिखाइनी दे रही हूं कल मैं पितामा का सामना करूंगी लो पार्थ तुम्हारी समस्या का समाधान तो मिल गया कल्यानी गंगा प पुरुषों के होते हुए यदि नारी को रण भूमी में आना पड़े तो यह पुरुषों के लिए मर्ने की बात है हूं बात तो बड़े भया भी ठीकी कर रहे हैं पांचाली पुरुषों के होते भला नारी रण भूमी में क्यूं जाए मुझसे पुरुषों की बात ना क निकलाए कि ये गांधारी पुत्रों का वत करने से बच जाए कि वे तो इन महापुरुशों के सगे है कि मैं तो पराई हूं कि यदि मेरा अपमान भी हो गया तो कौन सा आकाश फट पड़ा कौन सा पहा तूट पड़ा अब ये तो तुम इनके साथ खुला अन्याय कर रही हो कल्याणी ये महापुरुश है जब ही तो साधारन व्यक्तियों की भाति प्रत्यक्रमन говорить नहीं करते अ ॢ आ कि अ, तुम भी एक असाधारन नारी हो द्र ambition और एक असाधारन नारी की भातिया क्रमन करना सीखो क्या तुम ये चाहोगी कि कल इतिहास ये कहे कि तुम्हारे इन खुले उए केशों के लिए लाखों लोग कट गए क्या तुम्हारे अपमानित केश रनभूमी में पड़े लाखों शवों का बोज उठा सकेंगे तुम केवल एक नारी नहीं हो कल्याणी तुम समस्त नारी जाती के स्वाभिमान का प्रतीक हो इसलिए जहां मूल प्रश्नों पर वाद विवाद चल रहा हो वहां अपने ये अपमानित खुले हुए केशना दिखलाया करो आपका कहना उचित है बड़े भईया आपके होते कल्याणी रणभूमी में नहीं जा सकती किन्तु ब्राता शिखंडी को तो कोई मर्यादा रोक नहीं सकती ब्राता शिखंडी? वे महरती अवश्य हैं केशव किन्तु वे पितामा का सामना नहीं कर सकते हैं और फिर पितामा ने नारी की बात की थी वे अर्ध पुरुष ही सही किन्तु हैं तो पुरुष ही ना वे तुम्हारे लिए अर्धपुरुश होंगे पार्थ परन्तु पितामा उन्हें देखते ही धनुश रख देंगे ऐसा क्यों वासुदेव ऐसा इसलिए प्रियस है देव कि गंगा पुत्र के लिए महारती शिखंडी नारी ही है गंगा पुत्र उनमें काशी की राजकुमारी अंबा को अवश्य पहचान लेंगे ये ठीक है कि गंगा पुत्र ने काशी राजकुमारी अंबा का जाने या अंजाने में तनिक भर भी अपमान नहीं किया था किन्तु अपमान के नर्क में जलने वाली अंबा ये देख नहीं पाई थी और उसने हस्तिनापुर रादसभा में प्रतिज्या की थी कि चाहे उसे जन्म पर जन्म लेने पड़ें किन्तु वही गंगापुत्र भीश्म की मृत्यू का कारण बनेगी तो उसने जन्म पर जन्म लिया सहदेव और आज शिखंडी बनकर कुरुक्षेत्र में उपस्थित है किन्तु क्या पितामा उन्हें पहचान लेंगे वासुदेव यदि वह गंगापुत्र भीश्म ना होते तो कदाचितना पहचान पाते किन्तु वे गंगापुत्र भीश्म हैं और इसलिए शिखंडी के रूप में सामने खड़ी अंबा को अवश्य पहचानेंगे